आपको वेल्कम कहते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं हरी प्याज और आलू की सबजी कहने ठीक है इसके लिए हमने पॉट में 1.5 cup ऑईल घरम कर लिए अब हम इसमें एड करेंगे जीरा 1 तेविल स्पून मैंने यहां हरी प्याज के जो वो थे ना प्याज इसको मैंने साफिश काटी है और जो इसके हरे पते थे वो अलग से काटी है पहले हम यहां प्याँ शामिल करेंगे हरी प्याज के जिए हरी प्याज के लिए अब हिसे हमने ज्यादा पई निकर नहीं बस बस दो ते ती मिनिट्स अब वह उसमें गार्लिक है लेसन मैंने चैप किया है, यह इसमें हम शामिल करेंगे, वन टेबल इसमें और इसमें अच्छी कविक्स करेंगे यह बहुत अच्छी सबी बनती है ब्लीव में आप इसे ट्राय करेंगे तो आपको भी अच्छी लगेगी आपकी फैमिली को भी अच्छी लगेगी गार्लिक भी अल्मूस्ट ट्राइ ओचुक है अब हम इसमें कुछ मसाले एट करेंगी जैसे के नमग मैने यहां 1-2 तेड़े स्पून दिया है और लालमिश पाउडर यह भी मैने यहां 1-2 तेड़े स्पून दिया है और खल्दी 1-1 1-4 तेड़े स्पून और इसके साहसार मै यानि कुटी में लाज मिर्चे ली है वह भी मैंने half tablespoon एट करनी है मसाला अच्छे से fry करके फिर इसमें हमने आलू कट करनी है वह भी इसमें हम शामिल कर देंगे यह तीन अदर्थ आलू है यह इसमें हम शामिल कर देंगे और अब हम इसमें half cup पानी एट करके इसे हल्की आच पर पकाएंगे आलू को हमने मसाले में थोड़ी दे साय कर दिया अब पानी शामिल करेंगे आलू को हम थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे जब तक हमने इसे लो फ्लेम पर कुक करना है मीनवाल तो ट्रमाठर को हम कट कर लेंगे आलू जो है वो सॉफ्ट हो चुके तो ट्रमाठर हमने इसमें शामिल कर देने और इसे फ्राइ कर लेना है अब हम इसमें यह जो हमारी हरी प्यास के जो लीव पत्ते यह डाल देंगे अच्छा मैंने आपको यहां इसका वो नहीं बताया मैंने कितनी ली मैंने यहां हरी प्यास ली थी अराउंड 10-12 ठीक है वापस इसे हम थोड़ी देर के लिए कवर करके पकाएंगे ठीक है अब हम इसे देखते हैं अब इसे हम हाई फ्राइ कर लेंगे यह अब हो चुक है बुन गया है इसका देखें ऑईल आ गया है सेपरेट हो चुक है अब और इसका सबजियों का ऑईल यह अब त्यार हो गई है इसका फ्रेम हम अब आफ कर देंगे मैंने यहां एक लैमन जियूस लिया था एक लैमन का तो इसमें हम शामिल करेंगे इस ऑप्शनल अगर आप चाहें तो एड करें नहीं तो नहीं करें कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन टेस्से अच्छा हो जाते है हमारी सबजी बनके तियार है हरी प्यास और आलू की आप इ अपनी दौाओं में याद रखें मिलते हैं हम आप से अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए इजाज़े दीजिए अ करें